जय हिंद दोस्तों, BAHUBALI DEFENCE ACADEMY SIDHI। आज मैं आप लोगों को बहुत बड़ी खुशखबरी सुनाने वाला हूँ, क्योंकि इंडियन आर्मी नर्सिंग की भी भर्ती आ चुकी है, जो कि उसका जो पेपर है ऑनलाइन एग्ज़ाम, जो डेट दे दिया गया है 17 अप्रैल को इंडियन आर्मी नर्सिंग का पेपर है। जो लोग भर्ती में गए थे और फेल हो गए थे, उन छात्रों के लिए बड़ी खुशखबरी है। और जो उसकी डेट है, उसकी डेट भी मैं बता देता हूँ कि कब से कब तक उसकी एज लिया गया है, जो कि साढ़े सत्रह से तेईस साल तक लिया गया है। तो इसमें से देखे लेते हैं कि आपकी भर्ती आ गई है पूरी की पूरी। लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कि इसका डेट कहाँ से कहाँ तक लिया गया है। सोल्डर टेक्निकल नर्सिंग का है, असिस्टेंट नर्सिंग का है, असिस्टेंट वेटनरी का है, ऑफ मध्य प्रदेश ऑफ छत्तीसगढ़, यानी मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ दोनों राज्य को मिला के लेगा, जो अभी रायपुर में भर्ती इसकी थी। ठीक है, अब इसमें से देखे लेते हैं। चलिए नीचे ये, ये सभी नोटिफिकेशन है, नोटिफिकेशन ही मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये आपका एलिजिबिलिटी दिखा देता हूँ कि एलिजिबिलिटी आपकी क्या रहेगी इसमें। तो इसमें जो आपकी एलिजिबिलिटी रहेगी तो देख लीजिए, आपका जो कैटेगरी है तो soldier technical N A, N A का देख लीजिए, ten plus two intermediate pass of science with physics chemistry biology and English with minimum पचास परसेंट मार्क्स होना चाहिए और मिनिमम चालीस परसेंट इस सब सब्जेक्ट, यानी सभी सब्जेक्ट में चालीस से ऊपर होना चाहिए। जो आपके science physics chemistry biology English है, इसमें पचास परसेंट होना अनिवार्य है। ठीक है, फिर इसके बाद टेन एंड टू और intermediate pass in science with physics chemistry botany zoology and English with minimum पचास परसेंट मार्क्स एग्रीगेट और एंड मिनिमम चालीस परसेंट। ठीक है, जो इसमें एज लिया गया है साढ़े सत्रह से तेईस साल तक एज पूरा का पूरा दिया गया है, इसमें कोई बदलाव नहीं किया गया है, बस एक ही इसमें बदलाव किया गया है जो कि ऑनलाइन पेपर होगा, पहले ऑफलाइन पेपर लिया जाता था। ठीक है, जो इसकी डेट दिया है यानी कि एक अक्टूबर 2000 से एक अप्रैल 2006 के बीच में जिसकी एज होगी सिर्फ वही लड़के फॉर्म डाल सकते हैं, अन्यथा कोई फॉर्म नहीं डाल सकता है। तो चलिए आगे देख लेते हैं कि इसमें क्या और क्या दिया हुआ है। इसमें से देख लिख लीजिए, कैटेगरी जो दिया गया है सोल्डर टेक्निकल यानी का साढ़े सत्रह से तेईस साल दिया गया है, जो इसमें एक अक्टूबर दो हज़ार, दो हज़ार से एक अप्रैल 2006 तक दिया गया है, जिसमें से इसकी हाइट है एक सड़सठ आपकी हाइट होना अनिवार्य है, और जो वेट है तो पचास के जी आपका वेट होना अनिवार्य है। जो चेस्ट है तो सतहत्तर आपका होना चाहिए, जिसमें से पाँच सेंटीमीटर आपका चेस्ट फूलना चाहिए। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं कि आगे क्या दिया हुआ है।
आगे इसमें अगर आपके पास स्पोर्ट है, स्पोर्ट कोई सर्टिफिकेट है, स्कूल का हो, कॉलेज का हो, डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट का हो, तो अगर नेशनल हो, इंटरनेशनल हो, तो आपको इसमें छूट मिल जाएगी। चाहे हाइट में ले ले, चेस्ट में ले ले, अगर हाइट में लेते हैं दो की मिलेगी, दो इंच की, अगर चेस्ट में लेते हैं तो इसमें भी मिलेगी, ठीक है। तो आगे देखे लेते हैं। और अब इसमें से सब सब्जेक्ट बाय सब्जेक्ट दिया है, कौन कौन से कितने कितने सब्जेक्ट में कौन कौन से नंबर रहेंगे, तो इन सभी में दिए गए हैं। अगर आप आपके पास सी सर्टिफिकेट है, सी ए है तो पाँच नंबर मिलेगा, बी है तो दस नंबर मिलेगा, सी है तो पंद्रह नंबर मिलेगा। और N C C C Delhi parade किए हुए हैं तो आपको बीस नंबर मिलेगा, ठीक है। इसमें बस नंबर का छूट दिया गया है, इसमें कोई ये नहीं बताया गया है कि आपका पेपर नहीं होगा। पेपर आपका होगा, चाहे आप जीडी में डालें, ट्रेडमैन में डालें, टेक्निकल में डालें, नर्सिंग में डालें, किसी में भी डालेंगे तो आपका पेपर होना है ही अनिवार्य है, ठीक है। पेपर होगा, इसके बाद ही आप फिजिकल निकालते हैं तो आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है। इसमें देखे लेते हैं, आगे चल के देखे लेते हैं आगे क्या दिया हुआ है। अगर आपको किसी भी प्रकार का डाउट होता है तो आप बेझिझक कमेंट करके बता दीजिएगा कि यहाँ पे सर इसका फॉर्म भी फिलअप, फॉर्म फिलअप होना जारी हो गया है, सभी स्टूडेंट अपना फॉर्म चालू कर दें, अपना फॉर्म भरवा लें, ठीक है। और इसके बाद इसमें जो आपका टाइमिंग दिया है सोलह सौ मीटर है, पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड का टाइम दिया गया है, जो कि नीट क्वालिफाइड होना चाहिए, चाहे बीम और नौ फीट का गड्ढा है वो भी क्वालिफाइड हो, जिग जैक है वो भी क्वालिफाइड होना जरूरी है, बस रनिंग निकालना जरूरी है, ठीक है। इसके बाद इसमें कुछ नहीं दिया है। चलिए जय हिंद। अगर आपको किसी प्रकार की दिक्कत होती है, कहीं कोई दिक्कत है तो आप बेझिझक आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। जय हिंद।